एक एक और साहब हैं जो आपसे उन दिनों के आपके दोस्त हैं और आपके बारे में कुछ कहना चाहते हैं, बहुत अफसोस के साथ कि वो हाजिर नहीं हो सके, लेकिन यहाँ ऊंचाई से कुछ कह रहे हैं।
सतीश, सब लोग तुम्हारी तारीफ़ कर रहे होंगे, तुम्हारे काम की, तुम्हारे स्वभाव की। जितना नज़दीकी से मैंने तुम्हें जाना है, शायद तुम समझते हो और दूसरा कौन जान सकता है। तुम में एक बहुत महान गुण है, जितने दुख और गम सह के भी तुम अपना काम करते रहे और उसी उसी की वजह से आज इस जगह पहुँचे हो। मुझे मालूम है जो तुम्हारे साथ बीता, अगर किसी और के साथ कभी बीता होता तो कभी का टूट गया होता। Keep it up my friend. बस ये है दुर्भाग्य कि अब इन दिनों मैं तुम्हारे साथ नहीं हूँ। हम साथ थे तो सतीश लोग कहा करते थे, हमारी दोस्तों दोस्ती की कस्में खाते थे, लेकिन पता नहीं कब कहाँ कौन सी चीज़ गड़बड़ हो गई, हम अलग हो गए। जैसे हर एक अच्छी चीज़ का ख़ात्मा होता है, वैसे हमारी दोस्ती का भी एंड हुआ। बस अब भगवान से एक गुजारिश करूँगा, अगले जन्म में हम लोग दोस्त ना बने तो भाई रहें, ताकि हमें कोई जुदा ना कर सके। अलविदा।
इस इस वाक़े का या इस चैप्टर का जिक्र मैं नहीं कर सकता। सतीश अगर आप चाहें तो करें या फिर हम कोई और बात करें।
नहीं, राजा मेरी ज़िंदगी का बहुत अहम हिस्सा है और मैं आ, भाई मेरे यहाँ बैठे हैं, पर मेरे भाइयों से बढ़कर आई एक्चुअली, क्योंकि मैंने ज़्यादा वक्त अपनी ज़िंदगी का इसके साथ गुजारा है, मेरा एक रिश्ता रहा है। किन वजहों से, किन बातों से कई बार कोई ऐसा अलग हो जाता है, लेकिन अगर राजा ऐसा फील कर रहा है तो यही बात मेरे दिल में है। मेरी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा पार्ट है और मैं उसको ऐसे कभी जुदा होने नहीं दूंगा। बातें होती हैं ज़िंदगी की जो हमें ज़िंदगी सिखाती है, उनके थ्रू गुजरना पड़ता है। वो वो दुख हो, वो हंसी हो, वो खुशियाँ हों, वो आ, कैसी भी चीज़ें हों, वो एक ज़िंदगी का हिस्सा है। हम उस हिस्से से गुजर रहे हैं। मेरे को लगता है कि सब चीज़ ठीक हो जाने वाली है फ्यूचर के अंदर।
हम हम सब की यही दुआ है। ये राजा भी, अनुपम साहब भी आपके उन दिनों के साथी हैं जब आप दिल्ली में रहा करते थे और एनएसडी में थे या थिएटर में बहुत काम करते थे। फिर आपने मुंबई आने का फैसला कैसे और कब किया?
मैं ब, ये ब, अपना राखी का दिन था, हमने घर पे राखियाँ बनवाई थी 9 अगस्त 1979, मुझे अच्छी तरह याद है। राजा मेरा घर का एक मेंबर बन चुका था और कहने लगा भी हमने बॉम्बे की टिकट जो है वो डिलक्स ट्रेन की बुक करा ली है, तो राखियाँ बंधवाई अपनी बहनों से, राजा ने भी राखियाँ बंधवाई और हम राखियाँ बांध के अपने ट्रेन में बैठे। भाई साहब जो है वो तब तक कोशिश कर रहे थे कि ये बम्बई ना जाए, लेकिन जब ट्रेन चल पड़ी तब उन्होंने मेरा हाथ पकड़ा भाई साहब ने और कहा कि Good luck to you. राजा और मैंने रास्ते में वो वसई पुल पड़ता है ना, वो राखियाँ बहनों को पूज नाम याद करके हमने उसमें डाली कि हे भगवान बहनों की शक्ति ऐसी हो कि हम बम्बई शहर से कभी वापस ना जाएं, अपना नाम कमा के आएँ, अपने जो जो बड़े जन हैं उनको हम प्रूव कर कर सकें।